राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी हमारे सगे मामा जी हैं। मैं यहाँ नगर निगम में अपने बच्चों के बच्चे का प्रमाण पत्र लेने आया था, बर्थ सर्टिफिकेट, तो मुझे बार बार आना पड़ रहा है, अभी तक नहीं मिल पाया।
तो ये हालत देश के वर्तमान राष्ट्रपति के भांजे की है। कानपुर के रहने वाले रामशंकर कोविंद ने नवंबर दो हज़ार अठारह में नगर निगम में अपने पोते का बर्थ सर्टिफिकेट बनवाने के लिए आवेदन किया था। रामशंकर कोविंद का बेटा नगर निगम दफ्तर का चक्कर काटता रहा, लेकिन वहां के बाबू उसे टरकाते रहे। बेटे ने जब अपने पिता को ये बात बताई तो वो भी नगर निगम दफ्तर पहुंचे, लेकिन नतीजा वही ढाक के तीन पात। मामले की जानकारी मिलने पर मीडिया नगर निगम पहुंची, तब कहीं जाकर बाबुओं के कानों पर जू रेंगा। इसके बाद अपर नगर आयुक्त ने रामशंकर कोविंद के पोते का बर्थ सर्टिफिकेट बनवाकर उन्हें सौंप दिया।
कि आम साधारण जन जो समझा जाता है तो उसको तो ये बहुत ही ज़्यादा टहलाते होंगे, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए।
छब्बीस जनवरी को रामशंकर कोविंद परेड में शामिल होने दिल्ली जा रहे हैं और तब वो इस हकीकत से राष्ट्रपति को रूबरू करवाएंगे।